हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. फ्रेंड्स यहाँ पर जो है एक और वैकेंसी का अपडेट आ चुका है। जी हाँ फ्रेंड्स, coal India recruitment 2019। जी हाँ फ्रेंड्स, इसका ऑफिशियल नोटिस आ चुका है और ये ऑल इंडिया रिक्रूटमेंट है। यहाँ पर इसके फॉर्म ऑनलाइन डेट यहाँ पर बताएंगे। फुल ऑफिशियल अपडेट आपको मैं बताऊंगा। ऑफिशियल अपडेट में जो भी दिया है सभी कुछ आपको वीडियो के माध्यम से मैं बताने वाला हूँ। एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है, सिलेक्शन प्रोसेस किस तरह से रहेगा, टोटल कितनी वैकेंसी है, एज लिमिट क्या रहने वाली है, सभी कुछ वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिएगा वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी तक आपने Technical Hindi channel Subscribe नहीं किया तो कर लें। वीडियो के नीचे लाल कलर का Subscribe बटन को साथ ही बेल आइकन जरूर आएगा, उसे जरूर प्रेस करें। बेल आइकन जब आप प्रेस करेंगे तो ऑल पर जरूर क्लिक कीजिएगा। फ्रेंड्स मैं यहाँ पर जो आपको प्राइवेट गवर्नमेंट जो भी वैकेंसीज आती हैं डेली की पर डे जो भी, ठीक है, मैं सभी वीडियो के माध्यम से बताता हूं। अगर आप चाहते हैं कि आपको हर वैकेंसी प्राइवेट गवर्नमेंट सभी की अपडेट मिले तो आप जरूर Technical Hindi Guruji चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें। फ्रेंड्स अगर आप फिफ्टी रुपये का कैशबैक अर्न करना चाहते हैं तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में 4Fun एप्लीकेशन का लिंक दे दिया। उस लिंक पर क्लिक करके आप 4Fun एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें और तुरंत ही पचास रुपये कैशबैक आपको दे दिया जाएगा, जिसे आप Paytm अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने ऑफिशियल नोटिस ओपन कर लिया है। मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस ऑफिशियल नोटिस का लिंक दे दिया है और फॉर्म भरने की लिंक भी आप वहीं से मिल सकती है। नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक पर क्लिक करें, क्लिक करें आप इस नोटिस को भी डाउनलोड कर सकते हैं और फॉर्म भरने की लिंक भी आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो देख सकते हैं कोल इंडिया लिमिटेड, ठीक है, रिक्रूटमेंट और Management Trainee एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पर दिया हुआ है। और यहाँ पर देख सकते हैं आप Maharatna public sector undertaking under ministry of coal, यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो सैलरी बताई जा रही है वो आपको बताई जा रही है एक लाख चालीस हज़ार छः सौ तीन crore with profit after tax सत्रह हज़ार चार सौ बासठ point two one eight crore in financial दो हज़ार अठारह उन्नीस, ठीक है, देख सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिएगा बताया गया है पोस्ट का नाम जो है वो Management Trainee पोस्ट यहाँ पर दी बताई बताई गई है। इसके फॉर्म भरने की लिंक जो है वो 21 दिसंबर को एक्टिवेट कर दी जाएगी। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, उस लिंक पर क्लिक करके जैसे लिंक एक्टिवेट होती है आपकी वेबसाइट पर लिंक एक्टिवेट मिल जाएगी, जो नीचे लिंक दी हुई है वहीं से भी आप नोटिस को डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके फॉर्म भरने की लिंक जो है वो 19 जनवरी 2020 तक चलेगी और उसके बाद आपकी बंद हो जाएगी। सीबीटी एग्जाम होने वाला है वो आपका 27 फरवरी 2020 और 28 फरवरी 2020 को कंडक्ट करवाया जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका एग्जाम के जरिए आपका जो है सिलेक्शन इसमें करवाया जाएगा। यहाँ पर पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर जो पोस्ट है वो माइनिंग की पोस्ट है, जिसमें आप B T, B E, B Tech, B S C engineering वगैरह साठ परसेंट से अधिक मार्क्स हो तो आप इसमें जो है अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और सिविल के लिए यहाँ पर बताया गया है, जिसमें आपको बीटेक वगैरह चाहिएगा, ठीक है, बीटेक, बीई, बीएससी इंजीनियरिंग से किसी से भी हो। कॉल प्रिपरेशन की बात करें तो यहाँ पर आपको वही सेम चाहिएगा क्वालिफिकेशन, बीटेक इंजीनियरिंग वगैरह का साठ परसेंट मार्क्स होने चाहिए। सिस्टम के लिए यहाँ पर बात की गई है, वही यहाँ पर जो है आपको I T I M C या M C A with minimum साठ परसेंट मार्क्स के साथ आपको यहाँ बताया गया है। मटेरियल मैनेजमेंट की बात करें तो इंजीनियरिंग डिग्री आपको इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल की होनी चाहिए और दो साल का फुल एमबीए या पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा कुछ भी होना चाहिए जो साठ परसेंट मार्क्स के साथ हो।
फाइनेंशियल अकाउंटेंट्स की बात करें तो क्वालिफिकेशन आपका सीए और यहाँ पर आईसीडब्ल्यू बताया गया है। पर्सनल एचआर की बात करें तो ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए, साथ ही दो वर्ष का फुल पोस्ट ग्रेजुएट आपका होना चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएशन भी आपका होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर आगे मार्केटिंग सेल्स की बात करें तो आपका जो है डिग्री होनी चाहिए, साथ ही आपका दो वर्ष का एमबीए पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए। कम्युनिटी कम्युनिटी डेवलपमेंट की बात करें तो यहाँ पर भी आपको पोस्ट ग्रेजुएट मांगा गया है, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर हम बात करें, आपका पोस्ट ग्रेजुएशन की बात हो गई, ठीक है, वैकेंसी की बात हो गई, ठीक है, और सिलेक्शन किस तरह से होगा आपको मैंने बता ही दिया। आपका सिलेक्शन जो है वो आपका सीबीटी एग्जाम के बाद ही कंडक्ट कर जो होगा, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो है आपकी बताई गई है। अब फ्रेंड्स वैकेंसी की बात कर लें तो वैकेंसी यहाँ पर सभी कुछ अलग अलग कैटेगरी की बताई गई है, तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, क्लिक करके देख सकते हैं, क्योंकि पूरा मैं अगर टेबल बताता हूँ तो काफी लंबी वीडियो हो जाएगी। तेरह सौ छब्बीस पोस्ट पर ये वैकेंसी निकाली गई है, तेरह सौ छब्बीस टोटल पोस्ट है यहाँ पर, बकाया रिजर्वेशन वगैरह सभी कुछ दिया जाएगा, सिलेक्शन प्रोसेस दिया जाएगा। तो आपका जो है सबसे पहले आपका सीबीटी एग्जाम कंप्यूटर पर करवाया जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपका डीवी वगैरह डॉक्यूमेंट्स का इंटरव्यू वगैरह सभी कुछ यहाँ पर कंडक्ट करवाया जाएगा, फिर डीवी वगैरह आपका होगा, ठीक है। टेस्ट सिटी की बात करें तो सिटी यहाँ पर जो है आपको जब आप फॉर्म भरेंगे तो वहीं पर आपको देखने को मिल जाएंगी। आपके दो पेपर इसमें करवाए जाएंगे, पहला पेपर होगा उसके बाद दूसरा पेपर होगा। तीन घंटे का पेपर कंडक्ट करवाया जाएगा जिसमें सौ मार्क्स का आपका पेपर होगा, जिसमें आपका जनरल नॉलेज अवेयरनेस, रीजनिंग, आपका मैथ, इंग्लिश में आपका पूछा जाएगा, ठीक है। सभी कुछ मल्टी जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, सौ नंबर सौ यहाँ पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ये होंगे, ठीक है। एक मार्क का एक क्वेश्चन होगा और यहाँ पर जो है आपको कोई भी गलत आंसर क्वेश्चन अगर करते हैं, गलत आंसर दे देते हैं तो उसकी कोई भी पेनल्टी आपको नहीं दी जाएगी, ठीक है, नो नेगेटिव मार्किंग है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ बताया गया है कि जनरल मिनिमम चालीस मार्क्स प्रत्येक पेपर में लाना होगा क्वालिफाइंग के लिए, ठीक है, सीबीटी में। और यहाँ पर ओबीसी वालों के लिए पैंतीस और एससी एसटी एस और पीडब्ल्यूडी वालों के लिए तीस लाना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं वन रेशियो थ्री की यहाँ पर जो है कैंडिडेटों को लिया जाएगा फर्स्ट एग्जाम के बाद सेकंड एग्जाम के लिए, ठीक है। तो ये सभी कुछ है मैंने आपको बता ही दिया। अब यहाँ पर जो है एप्लीकेशन फीस की बात करें तो एक हज़ार रुपये एप्लीकेशन फीस यहाँ पर जो है बताई गई है, जिसमें जो फीस होगी आपकी जनरल और ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेटों के लिए होगी। एससी एसटी पीडब्ल्यूडी के कैंडिडेट और जो क्वाइल के एम्प्लॉय हैं, ठीक है, वो उनके लिए कोई भी फीस यहाँ पर नहीं देनी पड़ेगी, ठीक है। एज लिमिट की बात की जाए तो एज लिमिट यहाँ पर जो है बताई गई है कि आपकी एज लिमिट है जनरल और ईडब्ल्यूएस वगैरह वालों के लिए यहाँ पर जो है तीस वर्ष से अधिक उम्र ज़्यादा यहाँ ना हो, और यहाँ पर आपको जो ओबीसी के लिए तीन वर्ष की छूट है, एससी एसटी के लिए पाँच वर्ष की छूट, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर छूट भी दी गई है, ठीक है, रिजर्वेशन आपको दिया जाएगा। तो ये है कुछ, और मैंने जो उम्मीद है सभी कुछ बता दी इस वीडियो में।
और अधिक जानकारी के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन। और सैलरी की बात यहाँ पर जो हम करें तो सैलरी आपको बताएगी पचास हज़ार एक लाख पचास हज़ार से एक लाख साठ हज़ार रुपये यहाँ पर, और पचास हज़ार आपकी जो बेसिक ट्रेनिंग पीरियड में आपको दी जाएगी पचास हज़ार रुपये, ठीक है। उसके बाद आपकी सैलरी को इंक्रीजमेंट करके आपको बढ़ाकर दिया जाएगा जब आप ट्रेनिंग के बाद जो है होगा, ठीक है। मैं आपका यहाँ पर जो है एग्रीमेंट बॉन्ड भी लगेगा जो आपका तीन लाख रुपए का होगा, ठीक है। और मेडिकल एग्जामिनेशन भी आपका कंडक्ट करवाया जाएगा। तो इस तरह से आप फॉर्म को भर सकते हैं, देख सकते हैं, पूरी वैकेंसी डिटेल मैंने आपको बता ही दिया। तो फिलहाल ये अपडेट था और आगे वैकेंसी जैसी कोई आती है मैं तुरंत ही वीडियो प्रोवाइड आपको करा दूंगा। इसलिए आप Technical Hindi Guruji चैनल को Subscribe करिए, बेल आइकन को प्रेस करें। बेल आइकन प्रेस करने के बाद ऑल पर जरूर क्लिक करें, जिससे आपको वीडियो का अपडेट मिल जाए नेक्स्ट वैकेंसी का।